नमस्कार, मैं डॉक्टर Sarika Verma आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि हम मसल बिल्ड कैसे करें। ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो अपने स्किनी लुक से परेशान हैं और चाहते हैं कि वो थोड़ा वेट और Muscle Gain करें। आमतौर पे अगर हम किसी जिम ट्रेनर या किसी एक्टर का डाइट फॉलो करने की सोचते हैं तो ये अफोर्डेबल नहीं होता, क्योंकि महंगे हेल्थ ड्रिंक्स लेना या फिर महंगी जिम में जाना हर किसी के लिए पॉसिबल नहीं है। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप पॉकेट फ्रेंडली बजट में Muscle Gain करके मनचाही बॉडी पा सकते हैं। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ समझनी होगी, वो ये है कि मसल या बॉडी बनाने के लिए सिर्फ अच्छा डाइट लेना ही काफ़ी नहीं होता। उसके लिए आपको थोड़ी मेहनत अपने शरीर से भी करवानी होगी, मतलब कि एक्सरसाइज करनी होगी। बिना एक्सरसाइज किए अगर आप सिर्फ डाइट ही फॉलो करेंगे तो हो सकता है कि आप इतना हाई प्रोटीन खाना खा ही ना पाएँ या फिर आपका डाइजेशन ही बिगड़ जाए, क्योंकि अगर आपका शरीर कोई मेहनत नहीं करेगा तो वो खाने को यूटिलाइज भी नहीं कर पाएगा। और ये भी पॉसिबल है कि आप मोटे हो जाएं या आपका पेट निकल आए या चेहरा बल्कि हो जाए। अब ऐसा तो कोई भी नहीं चाहेगा। तो सबसे पहले आपको कुछ एक्सरसाइजेज ज़रूर करनी है। मैंने सबसे इफ़ेक्टिव एक्सरसाइजेज बताई हैं जिन्हें करके आपकी बॉडी प्रोटीन को मसल बिल्डिंग के लिए यूटिलाइज करेगी। अब सबसे पहले आपको करनी है कोर को स्ट्रॉन्ग करने के लिए एक्सरसाइजेज, जैसे कि प्लैंक्स। सेकंड है स्क्वाट्स। ये एक्सरसाइज आपके लेग्स और कोर के मसल्स के लिए हैं। थर्ड एक्सरसाइज है पुशअप्स। अगेन ये आपके आर्म्स, चेस्ट, बैकबोन और कोर मसल्स के लिए हैं। फोर्थ आता है वेट ट्रेनिंग। जी हाँ, वेट ट्रेनिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब बात करते हैं कि हमें एक्सरसाइज के साथ डाइट क्या लेनी है। तो मैं ज़्यादा कुछ नहीं, बस दो चीज़ें बताऊंगी जिसे करके आपकी मसल्स भी बिल्ड होंगी और आपका वेट भी बढ़ेगा। सबसे पहले आपको रोज़ एक बड़ा बाउल स्प्राउट्स खाना है, जिसमें आपको इंक्लूड करना है सोयाबीन और चना। आप इसमें बाकी दाल भी ले सकते हैं, जैसे कि राजमा, छोला, मूंग, मसूर और चना। सेकंड स्टेप में आपको बनाना है एक स्पेशल शेक, जिसके लिए आपको लेना है half litre full cream milk and six bananas. इन दोनों को ही आप मिक्स करके मिक्सर ग्राइंडर में इनका शेक बना लीजिए और इस शेक को आपको दो बार में पीना है। अगर एक साथ आप इसे लेंगे तो आपको बहुत हैवी फील होगा और इसका डाइजेशन भी ठीक तरीके से नहीं हो पाएगा, इसीलिए इस शेक को आपको दो बार में लेना है।
नेक्स्ट पॉइंट है कि अगर आपकी पॉकेट अलाउ करती है तो आप इस शेक में बादाम, अखरोट, मखाने और फ्लैक्स सीड्स को भी ऐड कर सकते हैं। अदरवाइज़ सिंपल शेक ही सफिशिएंट है। इन दो चीज़ों को फॉलो करके आपकी बॉडी बिल्डअप हो जाएगी और वेट भी इंक्रीज़ होगा। इसके साथ बस एक चीज़ का आपको ख्याल रखना है, वो ये है कि आपको बाहर का फास्ट फूड, ऑयली फूड या ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट या फैट वाला खाना नहीं खाना है, क्योंकि इसे लेने से आपकी बॉडी में प्रोटीन की जगह फैट डिपॉजिट होने लगेगा और आपके मसल्स नहीं बिल्ड होंगे। ऐसे ही हेल्थ वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें। नमस्ते।